Bantan Alien Force Series, Ultimately Alien Force Series और Omniverse Series में एक से बढ़कर एक Aliens को Introduce किया गया है लेकिन याद इन तीनों सीरीज में से सबसे Best Series कों सी है यानि की सबसे Powerful Aliens के सीरीज में है तो भाई इस ओसम वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा तो यह चलो एक छोटे से इंट्रो के साथ इस वीडियो को जल्वी से स्टार्ट कर लेते हैं तो भाई पहले बात कर लेते हैं एलियन फोर्स सीरीज की इसमें क्रोमा स्टोन विक्चिल यूमंगस और रैथ स्पाडर मंकी और जैट्रे जैसे पाउरफुल एलियन्स को इंटर्ड्यूस किया गया है भाई मुझे पता है एलियन एक्स को भी एलियन फोर्स सीरीज में ही इंटर्ड्यूस किया गया है लेकिन भाई हमने इस लिष्ट में एलियन एक्स को बिलकुल भी नहीं लिया है और भाई इनके अलावा स्वाइर, एको एको, क्लॉक वर्क, ब्रेम्स्ट्रोम जैसे पाउरफुल एलियन्स को भी इसे सीरीज में इंटर्ड्यूस किया गया है बात करेंगर एलियन फूर्स सीरीज के पाउरफुल एलियन्स की तो इसमें आते हैं विक्किल, जैट्रे, युमंगस और रैट, एको एको, क्लॉक वर्क और सोम फायर जैसे पाउरफुल एलियन्स आप लोग कहेंगी Diamond Head भी तो पाउरफुल एलियन्स है फिर उसे को नहीं लिया है तो देख विरहा Diamond Head, Bentham Classic सीरीज का एलियन है नाकि Alien Force सीरीज का बाई अब बत करते हैं Ultimate Alien Force Series के Most Powerful Aliens की इसमें आप उन सभी Ultimate Aliens को ही ले सकते हैं जो कि हमें Ultimate Alien Force में दिखाए गए हैं उन Aliens को बिल्कुल मत लेना जो कि हमें Omniverse Series में दिखाए गए हैं Ultimate Alien Force Series के Ultimate Aliens के अलाबा अगर इस लिस्ट में कोई आता है तो वो है Armodrillo, NRG जैसे Powerful Aliens तो अब बात करते हैं Omniverse Series के Most Powerful Aliens की इसमें आते हैं Kicken Hawk, Bullfrag, Atomics, Astrodactyl, Crab Attack, Feedback और बाई गेटरोट को कैसे भूल सकते हैं और इन Aliens के अलाबा जो भी हमें Omniverse Series में Alien देखाए गए हैं वो इतने Powerful नहीं है जो कि Alien Force जा पिर Ultimate Alien Force Series के Aliens को टकर दे सकें या उन्हें Defeat कर सकें तो भाई अब बात कर लेते हैं Omniverse Series vs Alien Force Series vs Ultimate Alien Force Series में Best कौन है यानि कि कि Series के Aliens सबसे ज्यादा Powerful है तो यार पहले बात करेंगे Alien Force Series vs Omniverse Series में तो देखो यार Kicken Hawk और Wolfrag जैसे Powerful Fighting टाइप Aliens को तो यूमंगस और या फिर Rett जैसे Powerful Fighting टाइप Aliens समाल लेंगे Gatrot और Astrodactal को तो अपने Wikile, Jet Ray और Tomas Stone जैसे Powerful Aliens ही आर राम से डिफिट कर देंगे अब Alien Force Series में बचे है Swarm Fire, Echo Echo, Brainstorm और Clockwork जैसे Powerful Aliens जबकि Omniverse Series में Atomics, Feedback और Grav Attack जैसे Powerful Aliens बचे है तो यार एको एको का Body इतना Powerful नहीं है वो जल्दी ही Destroy हो जाता है तो Atomics अपने Nuclear Attacks जा फिर Feedback अपने Powerful Attacks से उसकी Body को ही Destroy कर देगा लेकिन भाई हमारे Echo Echo भाई को कम बिल्कुल मत समझना क्योंकि यह सभी Omniverse Series के Aliens को अच्छा खासा परिशान कर सकते हैं Swarm Fire और Brainstorm को Grav Attack जैसे Powerful Aliens देख लेंगे अगर जरूरत पर ही तो Feedback भी हेल्प कर देगा तो अब Alien 4 Series से आता है Clockwork और Omniverse Series से आता है Atomics दोनों पर मैंने Already एक Versus Battle वीडियो बना रहा है Link आपको Description में मिल जाएगा तो इस वीडियो के Last में उस वीडियो को जरूर देख लेना आपको Sword मैं बता देता हूं देखो Clockwork के पास Time Powers है और Atomics के पास न्यूक्लियर पावर तो यार टाइम पावर्फुल होंगे इसलिए Clockwork का बिनर हो सकता है लेकिन भाई हमारे Clockwork वह यह इतने पावर्फुल नहीं है जितने की मेल ट्रोंट है यार क्लॉक वर कपनी टैम पावर का कभी ठीक से यूज करता ही नहीं है अटोमिक्स के एक न्यूक्लियर अटेक में Clockwork धेर हो जाएगा अटोमिक्स के जीदने के चांसे कम हैं लेकिन भाई Feedback और Grav Attack जैसे पावरफुल एलियन्स अगर अटोमिक्स की हेल्प करते हैं तो भाई Clockwork की तो छुट्टी हो जाएगी तो भाई Alien Force Series और Omniverse Series की इस बर्सेज बैटल का बिनर होगा Omniverse Series क्योंकि इसमें Grav Attack, Feedback और Atomix जैसे पावरफुल एलियन्स को इंटर्ड्यूस किया गया है Alien Force Series vs Ultimate Alien Force Series की इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि Ultimate Alien Force Series में ज्यादा Powerful Aliens है इसलिए इस Fight का बिनर तो वही होगी Alien Force Series में इतने Powerful Aliens नहीं है जो कि अपने ही Ultimate Form को टकर दे सके जा फिर उन्हें Defeat कर सके लेकिन Clockwork उन सभी Ultimate Aliens को कफी अच्छी टकर देगा लेकिन Ultimate Waveic के सामने वह भी नहीं टिक पाएगा तो अब बात करते हैं Ultimate Alien Force Series vs Omniverse Series दोनों ही Powerful and Best Series है तो इस Fight का बिनर कौन होगा तो अब Omniverse Series में बचेंगे Atomix, Feedback और Grav Attack जैसे Powerful Aliens जो की पूरे Planet तक को Destroy करने का Power रखते हैं अपने पास Ultimate Humongasaur जैसा Powerful Ultimate Alien Feedback के सामने भी नहीं टिक पाया था तो Atomix के सामने कैसे टेक एगा और वैसे भी दोनों ही Aliens ने Ultimate Humongasaur की पूरी तरह से पिटाई की है बाकि सभी Ultimate Aliens के पास इतना Power नहीं है जोकि Grav Attack, Feedback और Atomix को Defeat कर सकें इसलिए Ultimate Aliens 4 Series में बचेंगे Ultimate Swarm Fire, Ultimate Echo Echo और Ultimate Wave यहां पर Ultimate Wave अपनी Cosmic Disc जा फिर अपनी Cosmic Grace से Grav Attack के आराम से दो तुकड़े कर देगा और उसे Defeat कर देगा लेकिन बाई Ultimate Aliens के लिए Feedback एक Problem है क्योंकि वह पावर को Absorb कर सकता है और उसका Fighting Style भी सबसे Best लेकिन बाई Ultimate Aliens ने Ultimate Echo Echo को क्रेंट पर थोड़ी ना ले रखा है वाई Ultimate Echo Echo के पास पावर एबसॉर्प करने जैसा कुछ है ही नहीं है Ultimate Echo Echo अपने पावरफुल सॉनिक अटेक से Feedback को काफी अच्छी टक कर दे सकता है हां अब बचते हैं अपनी पावर का ज्यादा यूज़ कर लें तो वहने डिफीट करना आसाम हो जाता है लेकिन अकेले ही अटोमिक्स को डिफीट कर सकता है लेकिन अल्टीमिट सॉम फायर अल्टीमिट एको एको और अल्टीमिट वेविक पुरी तरह से अटोमिक्स को पीटेंगे और ओम्निवस सीरीज को इस फायट का लूजर बना देंगे तो भाई आपको आज के ये ओसम वीडियो क्यासा लगा यार प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताना और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरू झाल